नमस्कार, मैं सन्तोष चौधरी एवीएम की ऑनलाइन क्लासेस में। तो आज अपन बात कर रहे हैं कक्षा दसवीं की, जिसमें अपन कंटिन्यू वीडियो अपने आए रहे हैं और अब तक अपन ने तीन चैप्टर कंप्लीट कर लिए हैं। आज अपन नया चैप्टर लिया है अपन ने और अपने कवि है देव। तो सर्वप्रथम अपन देव कवि का परिचय पढ़ेंगे और उसके बाद में शब्दार्थ करते हुए व्याख्या करेंगे। तो मैं परिचय बता देती हूँ। देव का पूरा नाम है देवदत्त द्विवेदी। बात आई ध्यान में, कवि देव का पूरा नाम है देवदत्त द्विवेदी। इनका जन्म विक्रम संवत 1730 में हुआ था और जन्म स्थान है इटावा, उत्तर प्रदेश। ध्यान आई इतनी बात सबके। फिर देखिए, इनके गुरु का नाम हित हरिवंश है और इनकी एक रचना है भावविलास, जिसमें इनके जन्म स्थान का उल्लेख हमें क्या है प्राप्त होता है, मिलता है। इनके माता-पिता की जानकारी विशेष रूप से है नहीं। काल, रीतिकाल के ये कवि प्रतिभाशाली या प्रमुख कवि माने जाते हैं। इनकी भाषा ब्रज भाषा है। ब्रज भाषा के साथ साथ इन्होंने संस्कृत, प्राकृत, अपभर, अपभ्रंश, फारसी और उत्तर भारत की बहुत सी बोलियों के शब्द इनकी भाषा, इनकी रचनाओं में हमें मिलते हैं। फिर इनकी रचना की बात आती है तो इनके ग्रंथों की संख्या वैसे तो बावन बताई जाती है, हमें अलग-अलग जानकारी मिलती है, लेकिन कुछ विशेष जो इनकी रचनाएं हैं वो मैं बता देती हूँ। यहाँ तो स्पेस कम है तो अपन ने एक ही लिखी है, मैं दो तीन बार आपको बोल के रिवाइज करवाऊंगी तो आप लिख लोगे और याद भी करोगे, और वैसे अपने पाठ्य पुस्तक में दिया हुआ है तो अपन वहाँ से याद करेंगे। इनकी रचना है देखो, भाव विलास, दूसरी भवानी विलास, कुशल विलास, रस विलास, काव्य रसायन, प्रेम तरंग, अष्टयाम, देवचरित्र, सुजान विनोद। ऐसी इनकी ये क्या है प्रमुख रचनाएं हैं। मैं वापस दोहरान करवा दूंगी, ध्यान रखना। भाषा इनकी ब्रज भाषा है, लेकिन ब्रज भाषा के साथ साथ इन्होंने और भी भाषाओं के शब्द अपनी रचनाओं में लिए हैं। कौन कौन सी? संस्कृत, अपभ्रंश, फारसी और प्राकृत। इसके साथ साथ उत्तरी भारत के बहुत सी बोलियों के ऐसे शब्द इन्होंने अपनी रचनाओं में उल्लेख किया है, उनका समावेश किया है। रचना मैंने आपको बताई, भाव विलास, भवानी विलास, कुशल विलास, रस विलास, अष्टयाम, सुजान विनोद, देवचरित्र, प्रेम तरंग, काव्य रसायन, ऐसी इनकी रचना है जो कि प्रमुख रचनाएँ मानी जाती है। वैसे तो इन्हें संख्या बताई, बावन बताई जा रही है, लेकिन अपन कवि परिचय में कुछ विशेष रचनाएँ याद करते हैं जो मैंने आपको बता दी है। फिर देखिए, इनका जो काल था उसमें इनके समकालीन कवि है बिहारी, भूषण और मतीराम। ये भी विशेष रूप से अपन को याद रखना है, ये चीजें अपन के कवि परिचय में काम आएगी। फिर देखिए, <clears throat> इनके समकालीन कवि बिहारी भूषण मतीराम हैं और इनको विशेष प्रसिद्धि प्राप्त करने वाले या इनका प्रचार करने वाले प्रमुख लेखक माने जाते हैं मिश्र बंधु। ये भी अपन एक, ये अलग से याद रखेंगे, बताया मैंने आपको, ध्यान आया। और इनकी मृत्यु विक्रम संवत 1824 में हुई थी। इनके बारे में थोड़ी और जानकारी भी मिली है कि एक दरबारी कवि रहे हैं, लेकिन किसी एक राजा के सानिध्य में न रहकर ये अलग-अलग राजाओं के दरबारों में अपना स्थान बनाया करते थे। इसके साथ साथ ये अलग-अलग राजाओं के दरबार में जाते थे तो जो दरबारी था जीवन था या जो राजपाट का जीवन था उससे भी ये अपरिचित नहीं थे, तो वहाँ का भी उन्होंने अनुभव लिया और अपनी रचनाओं में समावेश भी किया है। इसके साथ भी ये भी बताया है कि कवि देव स्वभाव से रसिक होने के कारण इनकी रचनाओं में सिंगारिकता और अलंकारिकता का भी उल्लेख हमें मिलता है। बात आई ध्यान में। अब तक अपन ने मैंने क्या बताया आपका, इनका पूरा नाम देवदत्त द्विवेदी है। इनका जन्म विक्रम संवत 1730 ईस्वी में, विक्रम संवत में हुआ था, सॉरी। स्थान उत्तर प्रदेश इटावा। इटावा जो उत्तर प्रदेश में है वो इनका जन्म स्थान है। इसके साथ ये भी जानकारी मिली है कि इनके वंशज अभी भी इटावा में निवास करते हैं। इनके गुरु हित हरिवंश है और इनका जो भाव विलास जो रच, ये रचना है उसमें इनके जन्म स्थान का उल्लेख भी हमें प्राप्त होता है। इनके गुरु का नाम हित हरिवंश है। ये रीतिकाल के प्रमुख कवि माने जाते हैं और उस समय के इनके समकालीन कवि मैंने बताया बिहारी, भूषण और मतीराम है। लेकिन इसके साथ ही एक तीसरा लेखक भी मैंने आपको बताया जिन्होंने इनको प्रसिद्धि दिलाई, वो कौन थे? मिश्र बंधु। भाषा इनकी ब्रज भाषा है, लेकिन ब्रज भाषा के साथ मैंने आपको चार चार या पांच भाषाओं के नाम और भी बताए हैं जो अपन को याद रखना है, संस्कृत, अपभ्रंश, प्राकृत और फारसी। बात आई ध्यान में, उन भाषाओं के शब्द भी इन्होंने अपनी रचनाओं में काम में लिए हैं।
समकालीन कवि मैंने आपको बता ही दिया है और इनकी रचनाएं भाव विलास, भवानी विलास, कुशल विलास, रस विलास, काव्य रसायन, देवचरित्र, अष्टयाम, सुजान विनोद और प्रेम तरंग। याद रहेगी ना सबको? मैंने तीन चार बार आपको रिवाइज करवा दी है और पाठ्य पुस्तक में भी अपने दी हुई है, तो अपन अच्छे से याद करेंगे। और इनकी रचनाओं में स्वभाव से क्या है, रसिक होने के कारण सिंगारिकता और अलंकारिकता का उल्लेख हमें मिलता है। और इनकी मृत्यु विक्रम संवत 1824 में हुई थी। इतना ध्यान में आया? ये अपना कवि का परिचय है जो अपन अच्छे से याद करेंगे। व्याख्या में भी अपन को लिखना है और प्लस कवि परिचय में तो आना ही आना है। अपने पास तो ये भी ऑप्शन नहीं है कि कवि याद कर लें या लेखक, अपन को तो दोनों ही परिचय याद करने हैं। तो अब तक अपने आज आज तक अपने इस वीडियो तक चार कवि पढ़ लिए हैं, तो चारों के तो अपन को अच्छे से परिचय याद हो जाने चाहिए। फिर बात करते हैं इनकी रचनाओं के बारे में। तो ये भी मीरा सूरदास की भांति श्री कृष्ण के अनन्य भक्त है। तो श्री कृष्ण की सुंदरता और उनके प्रेम के बारे में अपन को इस पाठ में बताया है। तो सर्वप्रथम मैं इसका सार थोड़ा आपको बता देती हूँ कि कवि देव ये श्री कृष्ण की सुंदरता का वर्णन करते हुए कहते हैं कि उन्होंने अपने पैरों में घुंघरू वाली पायल पहनी है जो बड़ी ही सुंदर लग रही है और सुंदर बज रही है। और कमर में क्या है, करधनी, करधनी नाम का आभूषण पहन रखा है। इन दोनों की ध्वनि जो किसी ये मधुर ध्वनि जब कानों में पड़ती है तो बड़ा ही अच्छा प्रतीत होता है। फिर वो कहते हैं कि इनके सांवले रंग पर पीले वस्त्र बड़े ही सुंदर या सुशोभित हो रहे हैं और इनके मस्तक पर क्या है, मुकुट धारण कर रखा है और इनकी मंद मंद मुस्कान और भी क्या है, इनके चेहरे पे चांदनी बरसा रही है। फिर देखिए वो कहते हैं कि ये जो श्री कृष्ण है ब्रज के सबसे सुंदर पुरुष है और ये संपूर्ण जगत के, संपूर्ण विश्व के आ, को दीपक के रूप में क्या है, प्रकाशित करने वाले हैं और सब पर इनका क्या है, दया बनी रहे, ऐसा कवि देव कहते हैं। फिर वो दोनों छंद में, अगले छंद में इसका सार बता रही हूँ। वो कहते हैं कि एक नायिका अपनी सखी से कहती है, एक गोपी या सखी दूसरी सखी से कहती है कि मैं प्रेम, ये श्री कृष्ण की सुंदरता को देखकर मैं उनके प्रेम की धारा में क्या है, बह गई हूँ। मैं इतना प्रयास कर रही हूँ उस प्रेम से निकलने का, लेकिन फिर भी वो संभव नहीं है। मैं दिन प्रतिदिन और उनके प्रेम में गहरी होती जा रही हूँ और मैंने इतनी बार पर, प्रयास किया है कि मैं अपनी आंखों को फेर लूँ, मैं अपने मन को बदल लूँ, लेकिन ऐसा संभव नहीं है। मैं तो उस मधुमक्खी की भांति हो गई हूँ जो क्या है, शहद के अंदर जाकर गिर जाती है और चाहकर भी अपने पंखों को वहाँ से छुड़ा नहीं पाती है, उड़ नहीं पाती है। उसी भांति मैं भी श्री कृष्ण के प्रेम में क्या है, उसको देखकर, उनका, उनके स्वरूप को, सुंदर स्वरूप को देखकर मैं क्या उनकी दासी बन गई हूँ। अब वहाँ से निकल पाना मेरे लिए असंभव हो गया है।
तो वही हर रोज की भांति सर्वप्रथम अपन शब्दार्थ लिखेंगे, शब्दार्थ के बाद में छंद का अर्थ करेंगे। तो देख लिए, पायनी पैरों में, ध्यान आया, नूपुर, घुंघरू, मंजू, सुंदर, ठीक है, बजे बज रहे हैं, ठीक है, कटी, कमर, एक एक शब्द का अर्थ आएगा तो पद का अर्थ आराम से कर पाएंगे। और श्री कृष्ण के बाल रूप का और उनकी सुंदरता का वर्णन तो हम हर साल पढ़ रहे हैं, तो इतना अपने लिए कठिन नहीं होगा। किंकिनी मतलब करधनी जो कमर पे पहनी जाती है, धुनी ध्वनि की मधुराई मधुरता, ध्वनि या शब्द। बात आई ना ध्यान में, क्या कहना चाह रहे हैं कवि देव? पायनी नुपुर मंजू बजे कि श्री कृष्ण के पैरों में क्या है? घुंघरू की पायल पहनी हुई है जो बड़ी ही सुंदर लग रही है। कटी कटी किंकनी में ध्वनि धुनी की मधुराई कि उन्होंने अपनी कमर में करधनी नामक आभूषण पहन रखा है और इन दोनों के घुंघरू की आवाज धुनी की मधुराई, वो ध्वनि वो शब्द बड़े ही मधुर सुनाई दे रहे हैं। बात आई ध्यान में, बड़े ही मधुर और मीठे सुनाई दे रहे हैं। सांवरे अंग, सांवरे सांवले अंग या शरीर की बात हो रही है। लसे सुशोभित होना या शोभित होना, पटपीत पीला वस्त्र, हिये हृदय हुलसे आनंदित करने वाला या सुशोभित होने वाला, वनमाला वन के फूलों से बनाई जाने वाली माला। मैं आपको शब्दार्थ बता रही हूँ तो ध्यान से सुनना। सुहाई मतलब सुहावनी लगती है। वनमाला वन के फूलों से बनाई जाने वाली माला। तो सुन लेना और शब्दार्थ लिख लेना। सुहाई मतलब सुहावनी लगती है, सुंदर लगती है। बात आई क्या ध्यान में? सांवरे रंग लसे पटपीत कि श्री कृष्ण के सांवले शरीर पर पीले वस्त्र बड़े ही सुशोभित लग रहे हैं, बड़े ही सुंदर आकर्षक लग रहे हैं। हिये हुल से बनी मन बनमाल सुहाई, और उनके हृदय पे उन्होंने क्या धारण कर रखा है? वन के फूलों से बनाई हुई एक सुंदर माला उन्होंने पहन रखी है जो बड़ी ही सुहावनी और सुंदर लग रही है। बात आई ध्यान में, क्या कहा है कवि देव ने? पानी नूपुर मंजू बजे कटी किंकनी में धुनी की मधुराई कि श्री कृष्ण ने अपने पैरों में सुंदर ये घुंघरू की पायल पहन रखी है, कमर में करधनी नामक का आभूषण है, दोनों की ध्वनि बड़ी ही मधुर लग रही है, मधुर सुनाई दे रही है।
सांवरे अंग लसे पटपीत कि उनके सांवले शरीर पर पीले वस्त्र बड़े ही सुशोभित हो रहे हैं। लसे मतलब सुशोभित होना। हिये हुल से बनमाल सुहाई, और उन्होंने अपने हृदय पे क्या है, वनों के फूलों से जो सुंदर माला बनाई गई है वो पहनी हुई है, वो बड़ी ही सुंदर लग रही है। बात आई इतनी ध्यान में। फिर देखिए माथे किरीट, किरीट या मुकुट की बात हो रही है। बड़े दृग नेत्र, ठीक है, चंचल मंद हंसी मुख चंद जुन्हाई मतलब चांदनी। अब क्या कहा है कि उन्होंने अपने मस्तक पर सुंदर मुकुट धारण कर रखा है और उनके नेत्र बड़े और चंचल है। उनके मुख पर मंद हंसी मीठी मुस्कान है जो उनके मुख को चंद्रमा चांदनी के समान क्या है, प्रकाशित कर रही है, सुशोभित कर रही है। बात आई ध्यान में। तीसरी पंक्ति में क्या क्या कहा, सर्वप्रथम उन्होंने पायल और करधनी के आभूषण की सुंदरता बताई उनके शरीर पे। फिर उन्होंने कहा कि उनके सांवले शरीर पर पीले वस्त्र बड़े ही सुशोभित होते हैं और उन्होंने अपने हृदय पे क्या है, वन के फूलों की बनाई हुई माला पहन रखी है। फिर वो कहते हैं कि माथे किरीट बड़े दृढ़, कि उनके मस्तक पे क्या है, सुंदर मुकुट धारण कर रखा है, उनके नेत्र बड़े और बड़े ही चंचल प्रवृत्ति के हैं। मंद हंसी मुख चंद जुहाई, कि उनकी जो मधुर मुस्कान है, मीठी मुस्कान है, उससे उनका मुख जो क्या है, चंद्रमा की चांदनी की तरह क्या है, प्रकाशित हो रहा है, प्रकाशमान हो रहा है। बात आई ध्यान में। फिर देखिए, जे जग मंदिर दीपक सुंदर श्री ब्रज दुल्हे देव सहाई। ब्रज दुल्हे मतलब ब्रज के दूल्हे या ब्रज के सबसे सुंदर पुरुष कौन, अर्थात श्री कृष्ण। ब्रज के सबसे सुंदर पुरुष की बात हो रही है और कौन है, श्री कृष्ण। ध्यान रहेगा सबको। देव सहाई, देव, कवि देव कहते हैं जो देव की रक्षा करने वाले हैं या संपूर्ण विश्व की रक्षा करने वाले, अर्थात श्री कृष्ण। जे जग मंदिर दीपक, कि श्री कृष्ण का ये जो स्वरूप है, जो रूप है, वो ऐसा लग रहा है वो जगत के जो मंदिर है या जग संसार जो है उसको प्रकाशित करने वाला दीपक, दीपक की भांति उनका मुख क्या है, चमक रहा है, प्रकाशमान हो रहा है, वो बड़ा ही सुंदर लग रहा है। श्री ब्रज दुल्हे देव सुहाई, कि जो ब्रज के दूल्हे अर्थात ब्रज के सबसे सुंदर पुरुष श्री कृष्ण हैं, वो देव की सहायता करने वाले अर्थात संपूर्ण संसार के सहायक है, सबकी रक्षा करने वाले हैं। बात आई ना ध्यान में। बड़ा ही सुंदर और सरल छंद है जो आराम से अपन के समझ में आ जाएगा। पहले उन्होंने श्री कृष्ण के सुंदरता के बारे में बताया है, फिर उन्होंने संपूर्ण संसार को प्रकाशित करने वाला एक दीपक बताया है जो सबकी क्या है, रक्षा करते हैं, सबकी सहायता करते हैं। इतना पढ़ा अपन ने। अब अपन दूसरे छंद की बात करते हैं तो इसमें मैंने बताया था, इसमें तो उनकी सुंदरता का उन्होंने बताया। इसमें दो सखी श्री कृष्ण के प्रेम में लिप्त होने के बाद एक सखी अपनी सखी से बात करती है कि मैंने बहुत प्रयास किए, लेकिन मैं उनके प्रेम की धारा में बह गई हूँ, मैं उनकी सुंदरता से बच नहीं पाई हूँ। मैंने इतने प्रयास किए कि मैं अपनी अपने आप को उस प्रेम की धारा से निकालूं, लेकिन ऐसा संभव नहीं हो पाया है। तो देखिए, धार में धाय, धार या धारा, श्री कृष्ण के प्रेम की धारा की बात हो रही है, ध्यान करना। धाय मतलब दौड़कर, ठीक है। निर्धार बिना किसी कारण के, ठीक है ना, बिना किसी आधार के, बिना आधार। बात आई ध्यान में। हवे जाए फंसी, फंसी मतलब प्रवेश कर जाना, फंस जाना। उकसी मतलब निकली, न अबेरी निकल नहीं पाई, निकल निकल नहीं पाना। इसकी मनोदशा का आप समझिए कि ये स्वयं को एक मधुमक्खी की भांति बता रही है कि जिस प्रकार एक मधुमक्खी शहद के अंदर जाकर गिरती है और उसी के मोह में क्या है, वहीं बैठ जाती है। फिर वो जब उड़ने का प्रयास भी करती है लेकिन उसके पंखों पे वो शहद का असर रहता है, वो उड़ नहीं पाती है। उसी भांति ये सखी कह रही है कि मैं भी श्री कृष्ण के प्रेम की धारा में एक मधुमक्खी की भांति क्या है, फंस गई हूँ। अब मैं प्रयास करने पे भी, निकलने का प्रयास करने पर भी मैं निकल नहीं पा रही हूँ। अब देखो, धार में धाय धसी निर्धार कि हे सखी, मैं श्री कृष्ण की प्रेम की धारा में इस प्रकार फंस गई हूँ, बिना कारण ही, बिना आधार के ही, कि मैं निकलने का प्रयास करती हूँ, उकसी न अबेरी, फिर भी मैं निकल नहीं पा रही हूँ। बात आई ध्यान में सबके। फिर देखो, री अंगराई, री मतलब अरे सखी, वो अपनी सखी से कहती है, अरे सखी, अंगराई मतलब अंगड़ाई लेना। पहली पंक्ति का मैं फिर से बता देती हूँ कि एक सखी, एक गोपी अपनी दूसरी सखी से कहती है, सखी कि श्री कृष्ण की जो प्रेम की धारा है, उस श्री कृष्ण के सुंदर स्वरूप को देखकर मेरी आंखें उनके प्रेम में या उनके स्वरूप पे, उनके मुख पर इस प्रकार जाकर टिक गई है, इस प्रकार उसमें फंस गई है कि मैं निकलने का भी प्रयास करती हूँ लेकिन फिर भी मैं निकल न अबेरी, फिर भी मैं नहीं निकल पा रही हूँ। अर्थात मैं तो उन्हीं के प्रेम की वशीभूत हो गई हूँ। मैं उनसे उनका, मैं अपना उनसे पीछा नहीं छुड़ा पा रही हूँ, मैं बार बार उनकी तरफ़ ही आकर्षित हो रही हूँ। फिर वो कहती है अपनी सखी से, अरे सखी, री अंगराई मतलब अंगड़ाई, गिरी गहरी, कि मैं जब भी स्वयं को उनके प्रेम से निकालने का प्रयास करती हूँ तो मेरी आँखें और मेरी मनोदशा ऐसी हो गई है कि अंगड़ाई लेकर उनके प्रेम में और गहरी क्या है होती जा रही है। गही फेरे फेरे मतलब लौटने पर भी, लौटने पर भी, फिरी मतलब लौटी, फिरी का होगा लौटी, ठीक है। गही मतलब ये गहरा या पकड़कर। फिर देखो घिरी नहीं घेरी, घेरी मतलब घेरने का प्रयास करने पर भी, घेरने का प्रयास, और घेरी का होगा पकड़कर। बात आ रही है ना, पकड़ पकड़कर। क्या कह रहे हैं देखो, री अंगराई री गहरी की है सखी, मैं जब भी स्वयं को श्री कृष्ण के प्रेम से निकालने का प्रयास करता, करती हूँ तो वह अंगड़ाई लेकर उसके प्रेम में और गहरी होती जा रही हूँ और वसीभूत होती जा रही हूँ। गही फेरे फिरी फेरे फिरी ओ घिरी न घेरी कि मैं स्वयं उनके प्रेम से क्या है लौटने का प्रयास कर रही हूँ, फिर भी मैं नहीं लौट पाई हूँ। घिरी नहीं घेरी कि मैं स्वयं की आँखों को पकड़कर उनसे अलग होना चाहती हूँ, अर्थात मेरी जो दृष्टि है उनके मुख से अलग करना चाहती हूँ, फेरना चाहती हूँ, घेरने का प्रयास कर रही हूँ, लेकिन फिर भी मैं उसमें क्या है सम, ये कर नहीं पा रही हूँ, ये सफल नहीं हो पा रही हूँ। बात आई ध्यान में कि धार में धाई दसी निर्धार हवे जाय फसी उकसी न अबेरी, कि एक सखी अपनी दूसरी सखी से कह रही है कि हे सखी, कि मैं श्री कृष्ण के प्रेम की धारा में इस प्रकार बिना आधार के ही फंस गई हूँ कि मैं निकलने का प्रयास कर रही हूँ लेकिन फिर भी निकल नहीं पा रही हूँ, अर्थात मैं उनके प्रेम की वसीभूत हो गई हूँ, मेरे सारे प्रयास क्या है असफल हो रहे हैं। फिर वो कहती है री अंगराई गिरी गहरी के सखी, अरे सखी, मैं जब भी उनके प्रेम से निकलने का प्रयास करती हूँ तो मैं अंगड़ाई लेकर और उनके प्रति वसीभूत होती जा रही हूँ, मेरा प्रेम उनके प्रति और गहरा होता जा रहा है। गही मतलब पकड़ना है, फेरे फिरी कि मैं स्वयं को पकड़कर लौटने का प्रयास करती हूँ लेकिन फिर भी वहाँ लौट नहीं पा रही हूँ। घिरी नहीं घेरी कि पकड़कर बार बार मैं अपनी दृष्टि को वहाँ से छुड़ाना चाह रही हूँ, फेरना चाह रही हूँ, लेकिन उसमें भी मैं क्या है सफल नहीं हो पा रही हूँ। बात आई ध्यान में। फिर वो कहते हैं देव कछु अपनो बस ना रह। वो क्या देव क्या कह रहे हैं कि वो सखी कहती है अपनी सखी से, सखी अब तो मेरा स्वयं पे कोई बस भी नहीं रहा है। रस लालस श्री श्री कृष्ण के प्रेम रूपी प्रेम रूपी रस के लालच की बात हो रही है यहाँ, ठीक है ना। चीते मतलब देख कर, ध्यान आया, चेरी मतलब दासी, ठीक है। वो कह रहे हैं, देव कह रहे हैं कि वो सखी अपनी दूसरी सखी से कहती है कि हे सखी, अब मेरा स्वयं पर वश नहीं रहा है, रस लालच लाल चिते, लाल यहाँ श्री कृष्ण की बात हो रही है, चिते मतलब देख कर भई चेरी, कि मैं श्री कृष्ण के सुंदर स्वरूप को देखकर उनके प्रेम रूपी रस के लालच में फंस गई हूँ और उनको देखकर मैं उनकी दासी बन बैठी हूँ, अर्थात मैं उनसे अब दूर नहीं हो पा रही हूँ, ऐसा उस सखी ने कहा। फिर वो कहती है, बेगी ही मतलब शीघ्र ही, बूढ़ी गई डूब जाना। बेगी का यहाँ शीघ्र से है, पंखियां पंख, ठीक है, अंखियां आंख, मधु शहद की बात हो रही है यहाँ, ठीक है, शहद की मक्खियां भई मेरी। अब क्या कह रही है सखी, मैंने आपको बताया था, वो कहती है कि जिस प्रकार एक मधुमक्खी शहद पर बैठते ही उसके पंख क्या है, शहद से भीग जाते हैं और फिर वो उड़ने का प्रयास करती है लेकिन फिर भी उड़ नहीं पाती है, उसी प्रकार बेगी ही बुड़ी गई, उसी प्रकार मैं भी क्या है, शीघ्र ही श्री कृष्ण के प्रेम में डूब गई हूँ और अब निकलने का प्रयास करने पर भी वहां से निकल नहीं पा रही हूँ। बात आई ध्यान में? यहाँ सखी गोपी ने, सखी ने किसको माध्यम बताया? मधुमक्खी और शहद को। मधुमक्खी कौन हो गई? गोपी। शहद कौन है? श्री कृष्ण का प्रेम। बात आई ध्यान में? तो अपन ने दो छंद पढ़े, दूसरे का मैं एक बार फिर बता देती हूँ कि धार में धाय धसी निर्धार हवे जाय फसी उक्सी न अबेरी। बात आ रही है ध्यान में कि हे सखी, मैं तो श्री कृष्ण की प्रेम की धारा में इस प्रकार दौड़कर फंस गई हूँ, बिना कारण ही, बिना आधार के ही फंसी उक्सी न उबेरी कि मैं निकलने का प्रयास कर रही हूँ लेकिन फिर भी वहां से निकल नहीं पा रही हूँ। फिर वो कहते हैं, री अंगराई गिरी गहरी गही फेरे फिरी ओ घिरी नहीं घेरी, कि हे सखी, अब तो मैं उनके प्रेम की इतनी वसीभूत हो गई हूँ कि मैं जब भी निकलने का प्रयास करती हूँ तो उनके प्रति मेरा प्रेम क्या है, अंगड़ाई लेते हुए और गहरा होता जा रहा है और क्या है, धंसता जा रहा है, फंसता जा रहा है। गही फेरे फिरी कि मैं पकड़कर स्वयं को क्या है, वहां से लौटने का प्रयास करती हूँ, फिर भी मैं लौट नहीं फिरी, मतलब फिर भी मैं लौट नहीं पाती हूँ। ओ घिरी नहीं घेरी कि स्वयं को पकड़कर घेरने का अर्थात वहां से निकलने का भी प्रयास करती हूँ लेकिन फिर भी मैं वहां से लौट नहीं पाती हूँ।
फिर वो कहती है, देव कछु अपनो बस ना, कवि देव कह रहे हैं, वो सखी कहती है कि अब मेरा स्वयं पर कोई वश नहीं रहा है। रस लालस लाल चिते भई में कि श्री कृष्ण के प्रेम की, प्रेम रूपी रस के लालच को देख कर मैं उनकी दासी चेरी, अर्थात क्या हो गया, दासी बन गई हूँ। फिर वो स्वयं को एक मधुमक्खी की भांति बता रही है, बेगी ही बूढ़ी गई पंखियां कि शीघ्र ही मैं श्री कृष्ण के शहद रूपी प्रेम में क्या है, डूब गई हूँ। अंखियां मधु की मक्खियां भई मेरी, कि मेरी आंखें तो अब उन्हीं को देखना क्या है चाहती है, उनसे दूर होना नहीं चाहती। और जिस प्रकार मधुमक्खी शहद पर बैठकर उड़ नहीं पाती है, उसी प्रकार मैं अब श्री श्री कृष्ण के प्रेम की क्या है, वशीभूत हो गई हूँ और अब उससे छुटकारा पाना मेरे लिए असंभव हो गया है। बात आई ध्यान में। आज अपन ने क्या कहा, टेंथ क्लास सर्वप्रथम अपन ने देव का परिचय पढ़ा था, जो यहाँ पे लिखा हुआ है। मैंने एक भाषा के साथ चार भाषा और भी बताई जो अपन को अच्छे से याद करनी है। अपन भाषा थी ब्रज भाषा के साथ संस्कृत थी, अपभ्रंश, प्राकृत और फारसी भाषा। फिर मैंने एक ही रचना यहाँ लिखी हुई है भाव विलास, लेकिन इसके अलावा और इनकी जो प्रसिद्ध रचनाएं थी भाव विलास के साथ भवानी विलास थी, रस विलास, कुशल विलास, अष्टयाम, ये प्रेम तरंग, सुजान विनोद, ऐसी इनकी और रचनाएं जो भी अपन को विशेष रूप से याद करनी है और कवि परिचय में विस्तार पूर्वक उसको लिखना है। इनके समकालीन कवि बिहारी भूषण मतिराम यहाँ लिखे हुए हैं। उसके अलावा मैंने आपको बताया था कि इनको प्रसिद्धि देने वाले कवि है मिश्र बंधु। बात आई ध्यान में। फिर अपन ने देव के दो छंदों की क्या है व्याख्या की है। तो सर्वप्रथम अपन हमेशा की तरह ही एक एक शब्द के पहले शब्दार्थ देखेंगे और शब्दार्थ के साथ साथ अपन दोनों छंद का अर्थ करेंगे, जिसमें पहले छंद में क्या बताया, श्री कृष्ण की सुंदरता के बारे में बताया हुआ है और वो जगत को प्रकाशित करने वाले एक दीपक के समान है, इसका सार मैं बता रही हूँ, और वो वो सबकी सहायता करने वाले हैं। और दूसरे छंद में दो सखियों की, दो गोपियों की बात अपन ने पढ़ी कि एक गोपी दूसरी गोपी से कहती है कि मैं श्री कृष्ण के प्रेम में इस तरह फंस चुकी हूँ कि वहां से निकल पाना मेरे लिए असंभव है। उन्होंने उसने स्वयं को एक मधुमक्खी बताया है और श्री कृष्ण को क्या है, शहद बताया है कि जिस प्रकार मधुमक्खी शहद पर बैठने के बाद में उड़ नहीं पाती है, उसी प्रकार मैं भी अब श्री कृष्ण के प्रेम की वशीभूत हो गई हूँ और अब वहां से मेरा श्री कृष्ण से मेरा अलग होना असंभव हो गया है। अर्थात मैं समझती हूँ दोनों छंद और परिचय आपको अच्छे से समझ आ गए हैं और वीडियो को देखते हुए अपन को दोहरान करना है। मैंने पहले भी बताया था कि अपन ने चार पढ़े थे, चारों कवियों के अपन को परिचय याद हो जाने चाहिए। धन्यवाद।